Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। साथियों, JPSC PT GS paper 2 के क्लासेस में स्वागत है। और पेपर 2 और में आज हम लोग देखेंगे current affairs, क्योंकि आज संडे है और अब प्री संडे यहाँ पर Jharkhand Current Affairs होता है। तो झारखंड के current affairs के क्लासेस में स्वागत है, जहाँ पे हम लोग current affairs पढ़ेंगे और झारखंड स्पेसिफिक current affairs पढ़ेंगे, क्योंकि पेपर 2 हमारा और सिर्फ और सिर्फ झारखंड से प्रश्न आते हैं। तो पेपर 2 में जो current affairs भी आने वाला है वो 20 नंबर का current affairs आएगा, 20 नंबर का, तो वो आपका झारखंड रिलेटेड ही current affairs रहेगा। तो Jharkhand related specific Jharkhand current affairs के क्लास में आप सभी का पुनः हार्दिक स्वागत है। चलिए प्रश्नों को सॉल्व करते हैं फटाफट स्टाइल में, क्योंकि इससे पहले हम लोग 105 current affairs को कंप्लीट कर चुके हैं। इसके पहले 105 current affairs को हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं और ये 106 नंबर से यहाँ पे 106 नंबर से स्टार्ट करेंगे। तो आपने अगर प्रीवियस 105 Jharkhand specific current affairs को नहीं देखा है तो हमारे प्ले लिस्ट में जाए और वहाँ पर टाइप करें JPSC GS paper 2 current affairs, है ना, तो वहाँ पे आपको current affairs मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला current affairs आपके सामने है, 36वां नेशनल गेम्स कौन सा था? ये प्रश्न से भी प्रश्न निकालें आप, है ना। नेशनल गेम्स अभी आयोजित हुआ था, कहाँ हुआ था? गुजरात में, गुजरात में हुआ था। और ये कितने नंबर का था? 36वां था, 36 नंबर का। तो 36वां नेशनल गेम्स में मेंस ट्रिपल यानी पुरुष के ट्रिपल में चंदन सिंह, अभिषेक लकड़ा और प्रिंस महतो ने दिल्ली को 23-10 से हराकर कौन सा पदक जीता? ये इन्होंने तीनों ने मिलकर जो ट्रिपल, मेंस ट्रिपल प्रतियोगिता थी नेशनल गेम्स में, इसने कौन सा पदक जीता? तो इसने जीता कांस्य पदक। और याद रखिए ये नेशनल गेम्स कहाँ हुआ था? गुजरात में हुआ था। कितने नंबर का था? 36वां था। आगे बढ़ते हैं। 36वें नेशनल गेम्स में एथलेटिक्स में सपना कुमारी ने कितने मीटर हर्डल में कांस्य पदक जीता? सपना कुमारी झारखंड की कह सकते हैं एथलीट, इसने 100 मीटर जो मीटर हर्डल में इन्होंने कांस्य पदक जीता। कौन सा पदक जीता ये भी याद रखिए, कांस्य पदक जीता। किसने? सपना कुमारी ने। और कहाँ पर? 36वें नेशनल गेम्स जो कि गुजरात में आयोजित हुआ था। अभी इसी नेशनल गेम्स से रिलेटेड हम लोग प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट, 36वें नेशनल गेम्स में लॉन बॉल, याद रखिएगा खिलाड़ी खेल और खिलाड़ी किस क्षेत्र से, मान ले लॉन बॉल, तो लॉन बॉल से कौन है? पुरुष एकल में सुनील बहादुर ने बंगाल को 21-6 से हराकर कौन सा पदक जीता? 36वें नेशनल गेम्स में लॉन बॉल के पुरुष एकल में सुनील बहादुर, आपसे ये भी पूछा जा सकता है सुनील बहादुर का संबंध किस खेल से है? झारखंड के सुनील बहादुर किस खेल से संबंधित है? Lawn ball. इन्होंने अभी गोल्ड मेडल जीता है, है ना। बंगाल को 21-6 से हरा, किसे हराया? बंगाल को। ये भी आपको याद रखना है, बंगाल को हराकर गोल्ड मेडल जीता है सुनील बहादुर ने। किस खेल में? लॉन बॉल में।
छत्तीसवें नेशनल गेम्स में वीमेंस ट्रिपल, जैसे मेंस ट्रिपल हम लोगों ने पढ़ा, और वीमेंस ट्रिपल में सरिता तिर्की, कविता कुमारी, अनामिका लकड़ा ने दिल्ली को नौ अठारह से हराकर कौन सा पदक जीता? तो रजत पदक जीता। यहाँ पर इन तीनों का नाम याद रखिएगा, जैसे कि पूछ, पूछ दिया जाएगा कि नेशनल गेम्स में रजत पदक जीतने वाले वुमेन्स ट्रिपल की में कौन से खिलाड़ी नहीं शामिल थी, उसमें तीन ये तीनों दे दिया जाएगा, एक अलग दे दिया जाएगा, आपको ऑड वाले को रिजेक्ट करना होगा, उसको कर सकते हैं आउट करना होगा, तभी आप आंसर कर पाएंगे। तो इसीलिए आपको तीनों का नाम याद रखना है, सरिता तिर्की, सविता कुमारी और अनामिका लकड़ा। और इन्होंने वीमेंस ट्रिपल में अभी रजत पदक जीता, सिल्वर मेडल जीता। तो इसी प्रकार मेंस ट्रिपल में भी आपको याद रखना तीनों खिलाड़ियों का नाम। नेक्स्ट, छत्तीसवें नेशनल गेम्स में तीरंदाजी की, याद रखिएगा कौन सा खेल है, तीरंदाजी। इंडियन राउंड के व्यक्तिगत इवेंट में, सिंगल व्यक्तिगत इवेंट में धनबाद की गोल्डी मिश्रा ने कौन सा पदक जीता? तो गोल्ड मेडल जीता। धनबाद की है गोल्डी मिश्रा और इन्होंने किसमें, तीरंदाजी में। याद रखिएगा, प्रश्न से भी प्रश्न निकालें आप, सीधे पूछा जाए गोल्डी मिश्रा ने हाल ही में छत्तीसवें नेशनल गेम्स में स्वर्ण पदक जीता, ये झारखंड के किस जिले से है? तो धनबाद से है। किस क्षेत्र में जीता, किस खेल में जीता? तो तीरंदाजी में जीता। और व्यक्तिगत इवेंट में, पर्सनल, यहाँ पे जैसे होता है डबल ट्रिपल वैसा नहीं, इन्होंने अपना व्यक्तिगत इवेंट में जीता। अगला, गुजरात में छत्तीसवें नेशनल गेम्स 2022 में झारखंड के खिलाड़ियों ने कुल कितने पदक जीते? झारखंड के खिलाड़ियों ने कुल मिलाकर तेरह पदक जीते। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, अगर खिलाड़ियों से ना पूछा जाए तो ये टोटल आपसे पूछा जा सकता है कुल कितने पदक जीते, तो थर्टीन, तेरह। गुजरात में छत्तीसवें नेशनल गेम्स 2022 में गुजरात झारखंड कितने स्थान पर रहा? गुजरात में छत्तीसवें नेशनल गेम्स 2022 में झारखंड कितने पोजीशन पर रहा? तो एटीन्थ पोजीशन पर अठारहवां। ये भी आपके लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, अठारहवां पोजीशन पर रहा, कुल तेरह मेडल यहाँ पे जीता था। केंद्र सरकार द्वारा आयोजित स्वच्छ सर्वेक्षण 2022, स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में झारखंड को कौन सा स्थान मिला? तो दूसरा स्थान मिला। काफ़ी अच्छी बात है, ये कह सकते हैं गुड न्यूज है झारखंड के लिए कि इन्हें स्वच्छ सर्वेक्षण में दूसरा स्थान मिला पूरे ऑल ओवर इंडिया में। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का दूसरा मैच 9 अक्टूबर 2022 को कहाँ खेला गया? रांची में खेला गया था। भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का दूसरा मैच 9 अक्टूबर 2022 को कहाँ खेला गया? रांची में। चलिए आगे बढ़ते हैं। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने किस जिले में आपकी योजना आपके सरकार, है ना, आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का शुभारंभ किया? यानी सरकार आपके द्वार, ज़्यादा फेमस इस नाम से, सरकार आपके द्वार कार्यक्रम को मुख्यमंत्री श्री हेमंत सोरेन ने स्टार्ट किया। तो कहाँ से इसका शुभारंभ किया? गिरिडीह से। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सरकार आपके द्वार द्वार कार्यक्रम की शुरुआत कहाँ से हुई? गिरिडीह से। गुमला की, याद रखिएगा कहाँ की है? गुमला की आशा किरण बारला, आशा किरण बारला ने कुवैत में आयोजित चौथी यूथ एथलेटिक्स चैंपियनशिप की 800 मीटर स्पर्धा में कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक जीता। इंडिया में तो जीत ही रहे थे, अब विदेशों में भी झारखंडियों ने परचम लहराना स्टार्ट कर दिया है। देखिए गुमला में, गुमला की आशा किरण बारला कहाँ की है? आशा किरण बारला गुमला की। इन्होंने कुवैत में आयोजित चौथी यूथ एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप, चौथी फोर्थ था ना, यूथ एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप की 800 मीटर स्पर्धा में गोल्ड मेडल जीता। यहाँ से प्रश्न क्या क्या बनेगा? आशा किरण बारला जिन्होंने की अभी चौथी यूथ एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है, किस जिले की है? तो गुमला जिले की है। कितने मीटर की स्पर्धा में जीता ये भी पूछा जाता है, तो 800 मीटर। ये प्रतियोगिता कहाँ पर आयोजित की गई थी? कुवैत में। ये भी पूछा सकता है। कौन सा मेडल जीता ये तो पूछा ही जाता है, तो गोल्ड मेडल जीता। तो प्रश्न से तीन चार प्रश्न निकल जाते हैं। नेत्रहीनों के लिए है ना, जो अंधे हैं उनके लिए भारत में होने वाले टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए भारतीय टीम में झारखंड के किस खिलाड़ी का चयन किया गया है? जो भारत में खेला जाएगा नेत्रहीनों के लिए टी ट्वेंटी विश्व कप, उसमें झारखंड के भी एक खिलाड़ी को मौका मिला है। बहुत प्राउड मोमेंट है। तो वो खिलाड़ी का नाम क्या है? सुजीत मुंडा। सुजीत मुंडा का चयन भारतीय टीम में हुआ है टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए नेत्रहीनों के लिए। झारखंड इथेनॉल नीति 2022, जिस प्रकार भारत सरकार ने इथेनॉल नीति लाई है कि पेट्रोल में इथेनॉल इथेनॉल को कह सकते हैं मिक्स करेगी ताकि पेट्रोलियम जो आयात है उस पर निर्भरता कम किया जा सके, क्योंकि यहाँ पर इथेनॉल की पर्याप्त मात्रा है भारत में। अगर इथेनॉल को उसमें ऐड किया जाएगा तो निर्यात जो आयात करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा खर्च होता है, उस पर कमी आएगी। इसीलिए भारत सरकार पेट्रोल में इथेनॉल मिक्स करने की नीति अपना रही है। तो भारत इथेनॉल नीति है, है ना। इसी प्रकार झारखंड इथेनॉल नीति 2022 को भी मंजूरी मिल गया है। तो झारखंड इथेनॉल नीति 2022 को मंजूरी मिल जाने के बाद इथेनॉल के उत्पादन में किन किन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाएगा? इथेनॉल के उत्पादन में किन किन चीज़ों का इस्तेमाल किया जाएगा? ईख, मक्का और ब्रोकन राइस। जो झारखंड इथेनॉल नीति है इसमें अब ईख, मक्का और ब्रोकन राइस के कह सकते हैं कि उत्पादन पर ध्यान दिया जाएगा ताकि इथेनॉल नीति के तहत ज़्यादा से ज़्यादा इथेनॉल उत्पादन हो और इसको ऐड किया जा सके पेट्रोल में, डीजल में, है ना।
तेईसवीं राज्य महिला और पुरुष कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन राज्य के किस जिला में किया जाएगा? गोड्डा में। ये तेईसवीं है ना, तेईसवीं राज्य महिला एवं पुरुष कुश्ती चैंपियनशिप का आयोजन राज्य के किस जिला में किया जाएगा? तो गोड्डा जिला में किया जाएगा। नेक्स्ट, दुनिया के आठवें सबसे ऊंचे पर्वत मनासलू, ये पर्वत का नाम क्या है? मनासलू पर झारखंड से किसने फतह हासिल किया? अस्मिता दोरजी ने। दुनिया के आठवें सबसे ऊंचे पर्वत मनासलू पर झारखंड से किसने फतह हासिल किया? अस्मिता दोरजी ने। नेक्स्ट, ग्लोबल ट्राइबल किन, ग्रो ग्लोबल ट्राइबल किन प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ फोटोजेनिक फेज और ट्राइबल किन, ग्लोबल ट्राइबल किन प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ फोटोजेनिक फेज और ट्राइबल किन का पुरस्कार किसने जीता? सलोनी तिर्की और पूजा लकड़ा ने। सलोनी तिर्की और पूजा लकड़ा ने जीता। नेक्स्ट, सावित्रीबाई फुले, सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना, सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? अष्टम उरांव। सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना की ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? अष्टम उरांव को। नेक्स्ट, किस संस्था ने, किस संस्था ने संथाली, मुंडारी और खड़िया जैसे जनजातीय भाषा में बैंकिंग बुकलेट प्रकाशित किया है? किस संस्था ने संथाली, मुंडारी और खड़िया जैसे जनजातीय भाषा में बैंकिंग बुकलेट प्रकाशित किया? तो RBI, reserve bank of India ने तीन भाषाओं के लिए, आपको ये भी पूछा सकता है झारखंड के किन भाषाओं के लिए रिजर्व बैंक ने बैंकिंग बुकलेट प्रकाशित किया है, ये भी पूछा जा सकता है। तो इसमें संथाली, मुंडारी और खड़िया याद रखिएगा। या तो पूछा जाएगा निम्नलिखित में से किस भाषा को आरबीआई ने बैंकिंग बुकलेट में शामिल नहीं किया है, तो इसमें से इससे एक अलग आपको ऑप्शन दे दिया जाएगा। तो आपको तीनों याद रखना, संथाली, मुंडारी और खड़िया। अगर याद रहेगा तो आपसे किसी भी तरह से प्रश्न पूछा जाएगा घुमा के, तो आप उसका आंसर कर पाएंगे। झारखंड के 22 जिलों में से कितने प्रखंड को सूखाग्रस्त घोषित किया गया है? 22 जिले के 226 प्रखंड को सूखाग्रस्त घोषित किया गया है और किसानों को मुआवजा देने का प्लान है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है यहाँ पर 125 में। प्रोफेसर श्रीकांत पाल बड़ी फेमस रहे हैं अभी आजकल के में। तो प्रोफेसर श्रीकांत पाल कहाँ के प्रोफेसर हैं जिनके अल्ट्रा वाइड लैंड एंटीना को भारत सरकार से स्वीकृति मिली? बीआईटी मेसरा। इनके द्वारा जो बनाया गया था अल्ट्रा वाइड लैंड एंटीना को भारत सरकार ने स्वीकृति दे दी है। ये रांची में जो बीआईटी मेसरा है वहाँ के प्रोफेसर हैं प्रोफेसर श्रीकांत पाल।
चलिए अगले प्रश्न की ओर, इसी से रिलेटेड है। प्रोफेसर श्रीकांत पाल, प्रोफेसर श्रीकांत पाल का ultra wideland antenna, ultra wideland antenna किस थ्योरी पर काम करेगा? Twisted helical wave theory, twisted helical wave theory के अनुसार ये काम करेगा अल्ट्रा वाइडलैंड एंटीना, जो कि प्रोफेसर श्रीकांत पाल का है। झारखंड राज्य, झारखंड राज्य सौर नीति, झारखंड राज्य सौर नीति के तहत कितने गांवों को सोलाराइज, सोलराइज, झारखंड राज्य और सौर नीति के तहत कितने गांवों को सोलराइज करने का लक्ष्य है? तो एक हज़ार गांवों को, एक हज़ार गांवों को सोलराइज करने का लक्ष्य का मतलब वहाँ पे सारे काम जो होगा इलेक्ट्रिक के जगह सोलर सिस्टम से होंगे, है ना, सोलर सिस्टम से, सोलर गांव इसको घोषित कर दिया जाएगा। नेक्स्ट, झारखंड राज्य सौर नीति, झारखंड राज्य सौर नीति के तहत झारखंड के किस जिले, किस जिले को सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जाएगा? झारखंड राज्य सौर नीति के तहत झारखंड के किस जिले को सोलर सिटी के रूप में विकसित किया जा रहा है? तो गिरिडीह, गिरिडीह बनेगा सोलर सिटी। झारखंड के किस व्यक्ति को रसलीन उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा सम्मान, रसलीन उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो विनोद बिहारी महतो को। झारखंड के किस व्यक्ति को रसलीन उस्ताद बिस्मिल्लाह खान युवा सम्मान सम्मानित किया गया है? तो विनोद बिहारी महतो जी को। झारखंड के कितने कलाकारों का चयन साहित्य नाटक अकादमी पुरस्कार के लिए किया गया है? साहित्य नाटक अकादमी पुरस्कार के लिए झारखंड के छह कलाकारों का चयन किया गया है। नेक्स्ट, किस विधायक को, किस विधायक को वर्ष 2022 के लिए उत्कृष्ट विधायक चुना गया है? किस विधायक को 2022 के लिए उत्कृष्ट विधायक का अवार्ड मिला है? तो वह हमारे विनोद कुमार सिंह। और विनोद कुमार सिंह जो कि किससे हैं? कम्युनिस्ट पार्टी के विधायक हैं। ये कहाँ के हैं? कम्युनिस्ट पार्टी के विधायक और झारखंड के हैं और बहुत ही सादा जीवन जीते हैं, है ना। कहा जाता है कि ये अभी भी अपने कार्यालय में ही जीवन व्यतीत करते हैं और जो पार्टी का कार्यालय मिला है उसी में ये रहा करते हैं। पार्टी के कार्यालय में ही इनका आवास है। यानी जैसे अभी बड़े-बड़े बंगले आलीशान लोग बना लेते हैं, लेकिन ये अभी भी, अभी भी आपके कह सकते हैं कि एक पार्टी द्वारा मिले गए आवास में ही रहते हैं, जो कि विधायक हैं। ये कहाँ के हैं? बगोदर। याद रखिएगा, एरिया का भी नाम पूछा जा सकता है। विनोद कुमार सिंह, जिसे कि अभी बेस्ट एमएलए का अवार्ड मिला है, वो कहाँ के विधायक हैं? तो बगोदर के हैं, जो कि गिरिडीह जिला में स्थित है। और ये किस पार्टी के हैं? ये ये सीपीआई के हैं ना, सीपीआई एमएल के, सीपीआई एमएल के विधायक हैं, सीपीआई सीपीआई एमएल के विधायक हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चार से सात नवंबर 2022 तक ताशकंद, ताशकंद का है उज्बेकिस्तान में आयोजित एशियन चैंपियनशिप 2022 में झारखंड के गढ़वा के किस पहलवान का चयन किया गया? अनुप्रियदर्शी। याद रखिएगा आपका ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला, क्योंकि ये कह सकते हैं महिला है और महिला पहलवान झारखंड जैसे क्षेत्र में होना, ये हरियाणा जैसा स्टेट तो है नहीं, बहुत बड़ी बात है। इसलिए ये सब प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, है ना। आपको सिंपल से यहाँ पूछा जाएगा अनु प्रियदर्शी किस खेल से संबंधित खिलाड़ी है, तो ये कुश्ती है, पहलवान ये है, झारखंड की बहुत फेमस है। फिर से पर प्रश्न को पढ़ लेते हैं। चार से सात नवंबर 2022 को ताशकंद उज्बेकिस्तान में आयोजित एशियन चैंपियनशिप 2022 में झारखंड के गढ़वा की किस महिला पहलवान का चयन किया गया है? तो अनु प्रियदर्शी का चयन किया गया है। नेक्स्ट, किस वर्ष तक किस वर्ष तक आईसीई इंजन आधारित वाहनों को विद्युत वाहनों में बदलने का लक्ष्य रखा है? किस वर्ष तक किस वर्ष तक आईसीई इंजन आधारित वाहनों को विद्युत वाहनों में बदलने का लक्ष्य रखा है? यानी अभी जो वाहन है उसे ट्रांसफर कर दिया किसमें? विद्युत वाहन में। 2030 तक इसे करने का लक्ष्य रखा है। नेक्स्ट, हाल ही में हाल ही में निधन हुए राष्ट्रीय खिलाड़ी सोनी टप्पो। हाल ही में निधन हुए राष्ट्रीय खिलाड़ी सोनी टप्पो। सोनी टप्पो का संबंध किस खेल से है? खो खो। झारखंड की महत्वपूर्ण खिलाड़ी रही है जिसका हाल ही में निधन हो गया है। सोनी टप्पो ये किस खेल से संबंध रखती थी? तो खो खो से। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, खो खो से संबंधित खिलाड़ी है जिसका हाल ही में निधन हो गया। अगला है झारखंड राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग। बहुत इंपॉर्टेंट, झारखंड राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? काजल यादव को, काजल यादव को। तो ये तो साथियों आप सभी के लिए JPSC PT GS paper two, paper two की क्लास है, जहां पे हम लोगों ने झारखंड स्पेसिफिक current affairs को देखा। इसी प्रकार आप भी चाहते हैं साथियों जेपीएससी पीटी में शानदार स्कोर के साथ बिल्कुल आसानी से सफल होना चाहते हैं, हमारे साथ जुड़कर बिल्कुल फ्री में सारे क्लासेस का लाभ ले सकते हैं। और इस क्लासेस का लाभ लेने के लिए आपको क्या करना है, बस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक कर लेना है, ताकि आप क्लासेस की वीडियो रेगुलर देख सके, एवरी डे देख सके, क्योंकि एवरी मॉर्निंग यहाँ पर क्लासेस की वीडियो अपलोड कर दी जाती है। अगर आप सब्सक्राइब करके रखेंगे तो क्लासेस आप देख पाएंगे और आप अपने प्रिपरेशन को शानदार कर पाएंगे। और यहाँ एवरी संडे current affairs की क्लासेस चलती है। तो आज भी जैसा आपका current affairs हुआ, आपका नेशनल एंड इंटरनेशनल की current affairs अलग क्लासेस होती है और इसके बाद झारखंड स्पेसिफिक current affairs की भी क्लासेस होती है। तो साथियों आप सभी से पुनः रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक करके रख लें, ताकि आने वाले डेट में आपके लिए भी क्लासेस पहुंचना सुगम हो, ताकि आपको नोटिस पहुंचे, सब्सक्राइबर रहेंगे और बेल आइकन को प्रेस करके रखेंगे तो क्लासेस की नोटिफिकेशन आप तक जाएगी, आप क्लासेस को देख पाएंगे। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting to Exam Fighter No 1.